अगर आप सूजी का उपमा, अप्पे, पैनकेक खा के बोर हो चुके हैं या मठरी भी खा के बोर हो चुके हैं और आप चाहते हैं कुछ नया ट्राई किया जाए तो रेसिपी ये आपके लिए। ये बाहर से इतनी क्रिस्पी और अंदर से मसालेदार है कि आपको ज़रूर पसंद आएगी। हेलो गाइस, मैं हूँ मीनाक्षी फ्रॉम Apna Chokha। Apna Chokha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एकदम सूजी की नई बिल्कुल शानदार रेसिपी जो देखते ही बनेगी। तो चलिए आज की रेसिपी को झट से बनाते हैं।
सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में लेंगे पानी। पानी यहाँ पर मैंने लिया है दो कप। इसके बाद इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच से भी कम नमक और इसी के साथ डालेंगे इसमें दो चम्मच तेल की। पानी में एक अच्छा सा उबाल आने देंगे। पानी में एक अच्छा सा उबाल आ गया है। अब गैस की आंच को बिल्कुल मध्यम रख देंगे। अब जिस कटोरी से हमने पानी नापा था उस कटोरी में हम लेंगे एक कटोरी सूजी। सूजी को पानी के अंदर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि इसके अंदर कोई भी गुठली या लम्स ना रहे। गैस की आंच बिल्कुल मध्यम में रखेंगे और लगातार चलाते रहेंगे। आप देखेंगे कि सूजी हल्के हल्के फूलनी शुरू हो गई और पानी भी सारा ऑब्जर्व हो गया है। सूजी को हमें लगातार चलाना है जब तक कि ये एक डो की शेप ना ले ले। हमारी सूजी अब इकट्ठी होनी शुरू हो चुकी है और ये इसका एक परफेक्ट डो बनना शुरू हो चुका है। जब सूजी सब किनारे से छूटनी शुरू हो जाए और इकट्ठी हो जाए तो समझ लेना कि हमारा डो अब बिल्कुल तैयार है। गैस की आंच को बिल्कुल बंद कर देंगे, पर इसे लगातार चलाते रहेंगे जब तक ये गुनगुना ना हो जाए। जब ये डो बिल्कुल गुनगुना हो जाए तब हाथ से अच्छी तरह से इसे मसलेंगे जिस तरह से हम आटे को गूंदते हैं। पाँच से सात मिनट तक गूंदने पर हमारा बहुत अच्छा सा सूजी का आटा तैयार हो जाएगा। और अब इसे अच्छे से मल लेंगे और एक बाउल के अंदर ढककर रख देंगे। जब तक हमारा डो रेस्ट हो रहा है तब तक हम इसी कढ़ाई के अंदर आगे का तैयारी शुरू करते हैं। वही कढ़ाई लेंगे, उसमें हम डालेंगे दो चम्मच तेल की। इसी के साथ डालेंगे चौथाई चम्मच राई, चौथाई चम्मच हल्दी, चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच सूखा धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच से भी कम नमक। इन तीन सब मसालों को अच्छी तरह से दो मिनट तक तड़काएँगे।
गैस की आंच को बिल्कुल स्लो रहने देंगे। अब इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आनी शुरू हो गई है। अब इसमें मिलाएँगे चौथाई कप उबले हुए मटर, एक बारीक कटा हुआ प्याज, आधा बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, एक बारीक कटी हुई गाजर, तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा वो भी बारीक कटा हुआ। इन सभी सब्जियों को अच्छे से मिलाएँगे, सिर्फ़ दो मिनट के लिए हम सोटे करेंगे। इसके बाद मिलाएँगे तीन से चार उबले हुए मैश किए हुए आलू। अब इन सभी सब्जियों में आलू को हम अच्छी तरह से मिलाएँगे। सारी सब्ज़ियाँ आलू के अंदर बहुत अच्छी तरह से मिल चुकी हैं। गैस की फ्लेम को ऑफ़ करेंगे। अब इसमें डालेंगे चार से पाँच चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ती। धनिया पत्ती डालने के बाद अब इसको हम अच्छी तरह से मिलाएँगे और इसे को ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक ये ठंडा होता है तब तक हम अपनी सूजी के डो को भी देख लेते हैं। सूजी बहुत अच्छी तरह से फूल चुकी है। अब एक हाथ में थोड़ा सा तेल लगाएँगे और इसे एक दो मिनट के लिए और अच्छी तरह से मसलेंगे। मसलने से पहले हाथ में तेल लगाना ना भूलें, नहीं तो सूजी हाथ में चिपकेगी। सूजी का ये हमारा बिल्कुल सॉफ्ट डो है। अब इसके हम छोटे छोटे पोर्शन कर लेंगे। एक कप सूजी से हमारे कम से कम बारह पेड़े बनकर तैयार हो जाएँगे। हमारे पेड़े बनकर बिल्कुल तैयार हो चुके हैं और इधर हमारे आलू भी अच्छी तरह से ठंडे हो चुके हैं। अब आलू के भी हम इसी तरह से बारह पेड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। सिर्फ़ एक से डेढ़ इंच तक के हमारे यहाँ पर हमें आलू के लड्डू या इनके पेड़े तैयार करने हैं। अब आलू के मसाले के हमारे सारे पेड़े बनकर तैयार हो चुके हैं। हमारे सूजी के भी पेड़े तैयार हैं और आलू के भी पेड़े हमारे बिल्कुल तैयार हैं। अब एक हाथ में तेल लेंगे, एक सूजी वाला पेड़ा लेंगे पहले हम, इसे हम अच्छी तरह से फ्लैट कर लेंगे। साइड से हम इसे पतला रखेंगे और जो बीच का पोर्शन इसे हम थोड़ा सा मोटा रहने देंगे। अब एक आलू वाला पेड़ा लेंगे और सूजी के अंदर अच्छी तरह से बिल्कुल इसे कवर कर लेंगे। एक एक अंडे की शेप दे देंगे बिल्कुल हम इसे, बाहर से वाइट और अंदर से येलो। सूजी का डो हमारा हल्का सा सॉफ्ट है तो ये आराम से बिल्कुल कवर कर लेगा। इसे आप कवर करने में आपको बिल्कुल भी कोई भी परेशानी नहीं आएगी। ये देखिए हमारा कितना बढ़िया एक सूजी का लड्डू बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरह से मैं एक और बना के दिखाती हूँ आपको। एक पीड़ा लेंगे, उसके साइड से अच्छी तरह से इसको पतला करेंगे और बीच को हल्का मोटा रहने देंगे। अब आलू का एक पेड़ा लेंगे, इसके सेंटर में रखेंगे और इसे चारों तरफ़ से अच्छी तरह से कवर कर देंगे।
ये देखिए हमारा दूसरा लड्डू भी बिल्कुल सूजी का बनकर तैयार है। इसी तरह से हमें सारे सूजी के बॉल बनाकर तैयार कर लेने हैं। देखने में बहुत सुंदर लग रहे हैं ना, खाने में उतने ज़्यादा यम्मी और टेस्टी हैं। जब मैंने बॉल्स बनाने शुरू किए थे तब मैंने तेल भी गर्म होने के लिए यहाँ रख दिया था। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब सूजी बॉल्स को तेल के अंदर डालेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे फ्राई करेंगे। इसे फ्राई करते समय थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा, ये एकदम जाते ही लाल नहीं हो जाएँगे। इसे कम से पाँच से सात मिनट लगेंगे लाल होने में। ये हल्के के साइड से लाल होने शुरू हो चुके हैं। अब इसे हम पलट के दोनों तरफ से अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। बहुत अच्छी तरह से हमारे बॉल्स बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। अब इसे हम तेल से निकाल कर एक टिश्यू पेपर के ऊपर रख लेंगे। हमारे क्रिस्पी सूजी के डोसे वाले बॉल बनाने खाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। ये देखने में जितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं, खाने में उतने ज़्यादा लाजवाब हैं। इसे आप बिना चटनी या चट, अपनी मनपसंद चटनी, टमाटो केचप या ग्रीन चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ ये कितने ज़्यादा क्रिस्पी और करारे बने हैं। एक लिया है, इसके साउंड सुनिए आप, आपको अंदाज़ा हो जाएगा ये कितने ज़्यादा क्रिस्पी हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। बहुत जल्द मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक हैव अ नाइस डे। खाते रहें, खिलाते रहें।